अगर आप थोड़ा भी ध्यान से देंगे तो आज कल ऐसी घटनाएं बहुत आ रही हैं कि जब जवान जवान बच्चे जगा जगा पर मारे जा रहे हैं या जेल में जा रहे हैं उनका भविस्या खराब उरा है और ये सब पड़े लिखे बच्चे हैं खासतोर से SC, ST और OBC समाज के भारत के लोग दूसी तरफ अगर आप ध्यान दोगे तो जब ये मारे जाते हैं तो ये किसना किसी संग्ठन के सदस्य होते हैं या किसना किसी संग्ठन से ये बाचित करके रखे होते हैं भारत में SC, ST, OBC के 10,000 संग्ठन हैं और 20,000 उनके तथा कथित अपने आपको राष्ट्य निता कहने वाले राष्ट्य निता हैं जो चंदे और धंदे और पूरा का पूरा इनों ने प्रपंच बनाया हुआ हैं मगर ये जो लोग हैं ये इन बच्चों को भोले वाले बच्चों को कहते हैं कि बावा साब अमबेटकर ने कहा था कि संग्ठित रहो और संगर्स करो और संगर्स करने का जो मतलब है वो खुद नहीं जानते इसलिए बच्चों को भी नहीं बता पाते दरसल बावा साब ने कभी ये नहीं कहा कि संगर्स का मतलब आपने लडाई करके मरना है संगर्स का मतलब होता है पड़ लिखे अच्छे तरीके से अपना आंदोलन चलाना, अपने हक के लिए लड़ना और अपने समाज को स्रक्षित करना और खुद भी स्रक्षित रहना जैसा कि उन्होंने पूरे जीवन में आंदोलन चलाया उनके आंदोलन को देख सकते हैं उनका आंदोलन कभी हिंसा का आंदोलन या अगर आंदोलन नहीं रहा और वो छोटी मोटी बात पर कभी कोई ऐसा विवाद भी नहीं करते थे वो बड़ी मुद्धर बड़ी बात करते थे दरसल ये जो दस हजार से ज़्यादा जो संग्ठन है भारत के इने संग्ठनों की सबसे बड़ी बात ये है कि ये बावा साब अमेडगर का पाठ बढाते हैं बावा साब अमेडगर को लोगों कहते हैं कि आप बावा साब को मानिये मगर ये खुद बावा साब को नहीं मानते हैं ये सिर्फ उनका ढोंग करते हैं और लोगों को बैकाते हैं अगर ये बावा साब की बात मानते होते तो ये सारे संग्ठन एक होते बावा साब ने कब कहा कि संग्ठित हो जाओ तो दसजार संग्ठन बनाना अब आप कहना संग्टभं और आप संग्टभं मत होना ये सारे संग्टन कभी संग्टफ नहीं होते इसलिए ये जो जूंटे संग्टन है इनकी बात मत मानिये मेरा नौ जवानों से खासतोर से निच्वदन है कि आप इनके चक्रविह मत फसिए क्योंकि ये बावा साब के अनुयाई नहीं है अगर ये एक लाइन कहीं दिखा दें कि बावा साब ने ये कहा था कि दसजार अलगलग संगर्स बना के तुम स्वेम संगू नेता बन जाना तो मैं वीडियो बनाना छोड़ दूँगा आप इनसे पोचिए कि आप बावा साब ने कहा कहा है कि अलगलग संगर्स बना के संगर्स करना है हर एक व्यक्ति को ये जाल में फसाते हैं उससे चंदा मंगाते हैं उसको संगर्स के लिए उसको पढ़ाते हैं और कहते हैं कि ये जो हिंसा हो रही है या जो तुम्हारा नौकरी नहीं मिल लए है या जो तुम बेरोजगार हो या तुम्हें काम नहीं मिल ला है या जो शोशन हो रहा है या तुम्हारी पिटाई हुई है या तुम्हारे साथ तच्यार हुआ है या तुम्हारा कोई बेचेती कर रहा है इसके जो जुम्मेदार हैं वो कुछ खास तरह के लोग हैं उनको मनुवादी बोलते हैं ऐसा ये बार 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 आपको सिखाते हैं ये स्टेक्मेंट पूरी तरह से गलत और जूटा है दरसल मनुवादी या कोई भी लोग वो संख्या में अतने कम है कि वो आपको कुछ नहीं कह सकते मगर ये 10,000 के 10,000 जो संख्या ने ये उनसे मिले हुए हैं उन मनुवादी यों से उन लोगों से मिले हुए हैं ये उनका काम करते हैं ये उनके चुपे हुए एजेंट हैं ये उन चुपे हुए एजेंटे पर काम करते हैं इसलिए ये कभी आपस में एक नहीं होते हैं अगर ये एक हो जाए तो इनकी संक्या जादा है और इनकी संक्या जादा होने की वैसे सारे जितने भी बेरोजगार लोग हैं यूबक हैं उनका काम बन जाएगा उन्हें को छेड़ेगा नहीं उन्हें को परचान नहीं करेगा, उनको नौकरी मिल जाएगी, उनको खाना मिल जाएगा, उनको सभी सहीतरी किसे बात करेंगे, देश उनका है तो उनके देश में उनकी जो मानता है वो उनके पास में तुरनता जाएगी, मगर ये दसजार के दसजार जो संक्टन हैं, ये इतने निकम्मे नालाय और ये आधे बुद्धेजीवी है के ये सुर्फ इसलिए है के ये कुछ करते वरते तो है नहीं और नेतागरी करने के लिए इनको किसम ना कहा भी नहीं है। ये स्वैम संभू नेता हैं, अपनी मर्झी से खुदी नेता बनते हैं, कभी पुब्liक नेनको नहीं कहा। तुम नेता बनो, नेता बनने के बाद में ये धोंज जमाते हैं, कि अब हम संग्ठर मनाया है, तो ये पैसे के लिए अपने एजंट छोड़ते हैं, लोगों कहते हैं, कि आप हमारी परची लोग, और इसका पैसा करो, हम ये करेंगे और वो करेंगे, किसी के पास कोई प्लान खाजी के उपर, मनुबादियोंक पर जो ज़्जाम लगाता है, आप सच मानना, कि वो आपका नंबर इका दुस्मन है, गद्दार है, क्योकि बावा साहब ने कब कहा था, कि तुम अलग-अलग होके मनुबाद पर आक्रमन करना, उन्होंने कब कहा था, कि तुम संग्ठत म के लिए छोड़ देना ये सारे नेता जब बच्चे को मांसी कुरूप से विमार कर देते हैं उसकी कमजूडी वहाँ बात करते हैं, साहे तक नहीं बात करते हैं अरे अगर तुम 10 के 10 नेता एक खटे हो के वहाँ चले जाओ 10 के 10 संग्धनवा एक खटे हो के चले जाओ तो वो बच्चा कभी मरे ही ना अगर तुम सारे खटे हो जाओ तो सारे परिवारों को नौकरी मिल जाए अगर तुम सारे खटे हो जाओ तो आरशन कभी खतम हो ही ना अगर तुम सारे खटे हो जाओ तो ये जितनी समस्या परशानी है ये एक मटमट ही हो जाई मगर ये नेता उनों लोगों से इसकदर मिले हुए हैं इसकदर मिले हुए मनिवादियों से कि ये बावा साब का नाम ले लेके रोज बावा साब की बिचती करते हैं रोज बावा साब को जूते मारते हैं रोज बावा साब को ये बदनाम करते हैं बावा साब ने कब कहा था कि तुम अलग संग्धर मनाना कितनी बड़ी बेचती बावा साथ करते हैं एक बात बावा साथ की नहीं मानते के संगटत होना है और बाकी सब लोगों कहते हैं के संगटत हो जाओ, संगटत हो जाओ, संगटत हो जाओ अरे बे सरमो तुमारा मूख कैसे खुल जाता है बाकी लोगों को ये कहने के लिए के संग्टथ हो जाओ जब तुम खुद संग्टथ नहीं हो जब तुम संग्टथन की परिभासा नहीं जानते जब तुमारे एहम और इगोत नहीं है तो अपने एहमरी को छोड़के आज इखटे हो जाते त्योंकि तुम्हारा और कोई काम तो है नहीं ये रोजी रोटी से तुम्हारे पेट बलते हैं और इसी रोजी रोटी से जो चंदे से तुम्हारा घर चलता है इसलिए तुम एक कैसे होगे इसलिए नोजवानों इस बात को समझो अपने आपको बचाओ ये जो गौलियर में लड़का मरा है ये किसी संग्ठन का कोई पता दिगा इथा जिसको मार दिया वो संग्ठन इसका कोई भरा नहीं कर सकता वहाँ जाके सिवाए नेतागरी करने के और दस पांच मर जाएंगे चकर में कोई नहीं बचाने वाला आएगा दंडे उठा लो इनने नेताओं को बोलो के खटे हो जाओ नहीं खटे हो जाओ दिनकी सुताई करो एक बार भगवान बुद्ध ने कुछ भिक्यों में जगड़ा हुआ जगड़ा हुआ किस बात के लिए है कि भिक्यों ने अपनी अपनी आसामी बना ली और अपने अपने छेत बना ली अपने अपने मठ बना ली और वहाँ पर वो रोजी रूटी कमाने लगे जब भगवान बुद्ध को ये पता चला तो भगवान बुद्ध वहाँ अपने भिक्कुर संग के साथ गए और उन्होंने विने के नियम सब को बताए कि सारे एक साथ रहेंगे, संग में रहेंगे कोई अलग-लग नहीं रहेगा वो लोग अपने भिक्का में और अपनी आसामियों में जो उन्होंने वहाँ लोगों को पटा के गैंग बनाया हुआ था गुरुब बनाया हुआ था उसमें इसकदर मस्कूल हो गए कि उन्होंने भगवान बुद्ध की बात सुनी ही नहीं और भगवान बुद्ध को हतास और निरास होके वहाँ से आना पड़ा और हतास नास जब वहाँ से चले तो लोगों को इस सर्ण में आया कि अरे ये तो किसी के भी सके नहीं है अगर ये खटे नहीं हो सकते तो ये किसी काम के नहीं है हमारे काम के भी नहीं है तब वो संग में सामिल हुए तब लोगों ने उनको रस्त देनी शुरू की वही काम करो वही भगवान बुद्ध से सीखो ये दसयार के दजयार संग्टन है इनकी दसत बंद कर दो इनकी परच्या कार्टनी बंद कर दो इनकी वीडियो देखना बंद कर दो इनकी वीडियो पर लिखो जमके है कि तुम सब निकम में हो तुम इखटे नहीं होते तुम ऐसे ही मरवाद होगे तो जो रोहित वह मिला मरा है ये बले सरम की बात है कि जब वो मरा तो उससे पहले कोई संक्टन मा पहुचा है नहीं अगर सारे संक्टन साथ होते सारी युनिवेस्टियों के प्रोफेसर टीचर साथ होते सारी युनिवेस्टियों के स्टुटेंट अगर एक आवाद में होते तो वो मरता है नहीं कभी उसकी एक समस्या को दो मिट में सॉल हो जाती मगर ये पड़े लेखे आधे बुद्धी जीवी हैं ये डॉक्टर घंटा हैं ये भी खटे नहीं है बहुत बड़ी दिक्कत और बहुत बड़ी परिशानी है ये इस्टुडेंट को भी खटा नहीं होने देते हैं इस्टुडेंट की जो नेता हैं उन्होंने अलग-अलग-अलग-अलग संग्ठन बनेंगे और कोली बनेगा जितने ये राजनीतिक संग्ठन हैं वो सब अलग-अलग हैं 15% राजनीतिक संग्ठन अगर एकट्टे भी हो जाएंगे तो भी वो एक शीट निकल सकते 15% से कोई शीट निकल सकती ये बात हमारे जैसे लोगों को समझ में आती है इनको समझ में नहीं आती है और फिर भी इनके जो एजन्ट हैं जो चंदा इखटा करते हैं वो कहते हैं कि हमारी पार्टी करांती करेगी हमारी पार्टी ब्रधान मंत्री बनेगी हमारी party मुख्यमती बनेगी अरे कैसे बन जाओगे तुम 15% के 15% इखटे हो जाओगे तो भी नहीं बन सकते तुम इखटे होगे, तब OBC इखटा होगा तब ST इखटा होगा, तब कहीं कोई मारेटी इखटा होगा तब कहीं लोग जाके 25% एकटे हो तब तुम सीट निकालना का सोच सकते हो 15% कैसे निकाल लोगे ये बेफ को बनाना बंद करो बच्चों को मरवाना बंद करो वो जो बच्चा है जो पारस चौधरी है जो हराबली के अंदा जो गौलियर में मारा गया है कितना 21 साल का जवान बच्चा बी-ए में पढ़ता था अभी उसकी डाड़ी मोची निकली होंगी मुस्किल से और उसको कुलाणियों से उसको काट दिया गया और मार दिया जो डाक्टर तर्वी थी डाक्टर तर्वी का क्या था उसको सिफ जानका नहीं थी अगर डाक्टरों का सारे भारत में एक संग्ठन होता है SCSTHOBC का उसको कोई परिशानी आई है तो परिशानी उसको आती ही नहीं तो यह डाक्टर जितने भी हैं इनके अलग-लग संग्ठन चलते हैं एक संग्ठन नहीं है किसी का मुझे बड़ा हैरानी होती है कि जो पड़े लेखे आधे बुद्धी जीवी लोग है ये डंका पीटता है कि हम बड़े बुद्धी जीवी नहीं है ये तो बुद्धी हीन लोग है ये एक संथद नहीं बना सकते एक संग्ठर बनाने की प्रिक्रिया नहीं आती इनको क्या राज करेंगे देश पर और क्या करेंगे ये कुछ आगे जो इनको सुनाते हैं वो ठीकी इनको सुनाते हैं और ठीकी कहते हैं आप नौजवान हो आप समझ जाओ समझ जाओ अभी मौका है धंडा उठालो, इनकी सुताई करना शुरू करो, इनका राशन पानी करना बंद करो जब तक सारे खट्टे होके ना आ जाए, तब तक कोई सपोर्ट नहीं ना सपोर्ट है, ना बोट है, ना उनको चंदा है, ना धंदा है, ना उनकी मानता है, ना उनसे बाचित करनी है इसलिए कहीं कोई दिक्कत नहीं आ रही है और प्रधान मंत्री यहां किसी का नम्बर नहीं आने वाला है 15 परशन लोगों का प्रधान मंत्री बनता है 87 परशन लोगों का जबता 87 परशन लोगों नहीं बनोगे प्रधान मंत्री नहीं बन सकता इसलिए 9 जवानों अपने आप आपको बचाओ, देश को बचाओ, देश की तरक्की को बचाओ, देश बहुत ज़्यादा परिसानी में हैं, ये जितने भी लोग हैं, बड़ी महनस से आगे बड़े हैं, इनके बच्चे मारे जा रहे हैं, और ना मरें इसमें साब्धान हो जाओ, धम्नेवाद। किताब में छाबनी चाहिए, या इसकी जो ओडियो है उसे निकाल के भीजना चाहिए, या इसका किसी पार्ट को इस्तमाल करना चाहिए, तो आपको लिबर्टी है, आपको छूट है, ये सभी कॉपिराइट फिरी हैं, आप अपने फेस्बुक पे, अपने पेज पे, अपने लिंक को कहीं भी शेयर कर सकते हैं, कहीं भी चला सकते हैं, आप यूटूब पे चला सकते हैं, अपने नाम से चला सकते हैं, इसके लिए इजाजत लेने की या परमिसल लेने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है, आप इसको अपना मान के चलाएं, क्योंकि धम सबका है, हम जो शरनं गच्छामे धम्वंशरनं गच्छामे संगंशरनं गच्छामे शरनं गच्छामे धम्वंशरनं गच्छामे संगंशरनं गच्छामे संग्वंशरनं गच्छामे